जो शेयर कमजोर हैं बैंकिंग stocks, और न सिर्फ निफ्टी बैंक पर बल्कि निफ्टी पर भी प्रेशर बना रहे हैं, क्योंकि निफ्टी में निफ्टी बैंक का जो प्रेशर है, जो कंट्रीब्यूशन है, जो वेटेज है 37% के आसपास का है। तो जाहिर तौर पर कमजोरी बढ़ेगी। अगर निफ्टी बैंक कमजोर होगा तो निफ्टी बहुत तेज रफ्तार से चल नहीं पाएगा, कहीं ना कहीं एक रोड़ा बनता है। लेकिन ये गिरावट दरअसल आ रही है क्योंकि बैंकों के प्रोविजनिंग नियमों में बदलाव हो सकता है, जिससे सरकारी बैंकों के प्रोविजन में बढ़त हो सकती है। ये पूरा मामला क्या है, कितना गंभीर है, इसे विस्तार समझाने के लिए हमारे सहयोगी हर्ष हमारे साथ हैं। हर्ष, बताइए क्या जानकारी है आपके पास?
जी हाँ, तो currently banking sector incurred loss model follow करता है प्रोविजनिंग के लिए। जो भी लॉसेज इनकर होता है वो प्रोवाइड किया जाता है। अब एक ट्रांजिशन आएगा आगे जाके जो कि बैंक्स अब एक्सपेक्टेड लॉस कैलकुलेट करके उनको भी प्रोवाइड करेंगे। तो ये पर्टिकुलर नॉर्म्स RBI अभी भी डिस्कशन में है बैंक्स के साथ, और कब इम्प्लीमेंट होगा वो एक क्वेश्चन मार्क है। तो पहले टाइमिंग पे बात करते हैं। RBI ने एक डिस्कशन ड्राफ्ट निकाला था जैन 23 में और उन पे सजेशंस गया है फेब 23 में। अब आगे जाके यही उम्मीद है कि क्योंकि बैंकिंग सेक्टर के प्रोविजंस काफ़ी क्लीन है, एसेट क्वालिटी काफ़ी क्लीन है, आगे जाके एफ वाई ट्वेंटी फोर में RBI नोटिफाई करेगा और एफ वाई ट्वेंटी फाइव में इसका इम्प्लीमेंटेशन शायद से होगा। तो यही एक्सपेक्टेशन है। अब बैंक ऑफ इंडिया और Canara Bank से कमेंट्री आई है कि 4 टू 5% उनके जो लोन बुक है मैथमेटिकली उतने का प्रोविजन करना पड़ेगा। अब ये एक साल में नहीं करना है, उनको 5 इयर्स में करना है। तो over a period of 5 years उनको वन वन परसेंट उनको आ, उनका लोन बुक प्रोवाइड करना पड़ेगा फॉर मीटिंग ECL नॉर्म्स। तो ये पर्टिकुलर चीज़ एक बिट ऑफ एन ओवरहैंग हो गई है, स्पेशली PSU बैंकिंग बास्केट में। सी एल एस ए सजेस्ट करता है कि 0.8 टू 1.5% ऑफ PSU बैंकिंग लोन्स में प्रॉब्लम आ सकती है, प्रोविजनिंग करना पड़ेगा, uh, जो कि प्राइवेट बैंक्स में ये इशू नहीं आ रहा है according to them. Private banking sector में uh, ऐसा है कि काफ़ी सारे contingency floating provisions already build हो चुके हैं, तो उतना कंफर्ट है कि लार्जली प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर में uh, इस ये ECL जो ट्रांजिशन है वो उतना इम्पैक्ट नहीं करेगा प्राइवेट बैंक्स पे। पर जो PSU बैंक्स पे है अराउंड 1 टू 5%, जो कि अभी बैंक ऑफ इंडिया और Canara Bank का कमेंट्री आया है, around 1 to 5% of loan book over a 5 year period provide करने का रिस्क आ सकता है और उसका इम्पैक्ट आ सकता है PSU बैंकिंग स्पेस में।
ठीक है, शुक्रिया हर्ष। तो हर्ष ने आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश की कि अभी तक जो प्रोविजनिंग की जाती है, यानी कि जो कर्ज बट्टे खाते में डाल दिए जाते हैं उसके आधार पर प्रोविजनिंग की जाती है। अब उन कर्ज के अगेंस्ट में प्रोविजनिंग की जाएंगी जहां पर आशंका होगी कि शायद वो डूब जाएंगे। मोटा मोटी यही चीज़ है और ये चीज़ परेशान कर रही है। इस नियम के चलते हम देख रहे हैं कि प्रोविजनिंग बढ़ने के संकेत हैं। और आप अक्रॉस द बोर्ड देखिए, Canara Bank, Bank of India, Bank of Baroda, Union Bank, ये तमाम शेयर कमजोर हैं। लेकिन जो दिग्गज हैं SBI, वहां पर भी कमजोरी है 1% के आसपास की। आस्था, आप किस कैसे देख रही हैं इस नियम को अगर ये अस्तित्व में आता है तो? और दूसरी चीज़, क्या इससे डरकर अपने शेयर बेच देने चाहिए हमारे पास जो बैंकिंग वाले स्टॉक्स हैं लोगों के पास, या फिर थोड़ा नीचे जाए तो बल्कि ऐड करने का मौका होगा आपके हिसाब से?
देखिए, बिल्कुल ये जो नियम है इसकी वजह से थोड़ी दिक्कत हमें अभी एक सेंटिमेंट डैम्पनर इसे मैं मानूंगी, specially for public sector bank, तो वो हुआ है और उसकी वजह से थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिलेगी। लेकिन पब्लिक सेक्टर बैंक में एक तो बैंक अभी भी बहुत बढ़िया पोजीशन में है और मैं तो उनमें गिरावट में खरीदारी करने की ही सलाह दूंगी। तो मेरे हिसाब से अभी ये गिर रहे हैं, इन्हें थोड़ा गिरने और दिया जाए और फिर खरीदारी का मौका बनेगा, जिसमें SBI प्रेफर्ड चॉइस है, Bank Of Baroda दूसरे नंबर पे है।
ठीक है, ठीक है, तो थोड़ी सी दिक्कत तो बढ़ सकती है और वो दिक्कत हमें दिख भी रही है क्योंकि सरकारी बैंकों का जो इंडेक्स है वहाँ पर ये प्रेशर आज लगातार तीसरे दिन है और दो परसेंट आज ये नीचे है, तमाम बैंक्स कमज़ोर हैं और आस्था ने अपना व्यू भी शेयर कर दिया।